Press the bell icon on the YouTube app and never miss.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है JAI HIND Reactions पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट, एक इंटरेस्टिंग और एक बहुत ही मज़ेदार वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे पाकिस्तान के मशहूर पत्रकार और यूट्यूबर Arzoo kazmi को, जिनकी स्पेशल गेस्ट होंगी भारत की बेटी और सुप्रीम कोर्ट की दबंग वकील Nazia Elahi Khan जी। तो ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और मज़ा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट, इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहें। और ये वीडियो का सेकंड पार्ट है, फर्स्ट पार्ट ऑलरेडी हम आपके लिए चैनल पर डाल चुके हैं, जिसे आप लोगों ने बहुत ज़्यादा प्यार दिया था। तो चलिए साथ मिलके इसको भी देखते हैं। जय हिंद, जय भारत।
जब ये बिल गया और जेपीसी ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी आपसे कह रहा है कि आप अपने सारे बातें लिखित रूप में हमें दे दीजिए, तो आपको डिटेल देने में दिक्कत कहां पर हो रही है? आपने जो प्रॉपर्टी रखी है, आपने कितने सोशल वेलफेयर किए हैं और आपने कितना सोशल वर्क किया है, आपने मुसलमानों को कितना रिफॉर्म किया है, आपने मुसलमानों को कितना एडुकेट किया है, आपने मुसलमानों युवाओं के लिए कितने कितने स्कीम्स निकाले हैं, आपने मुसलमान बच्चियों की कितनी शादियां कराई हैं, आपने मुसलमान बच्चों के लिए कितना एजुकेशन स्कॉलरशिप निकाला है, आपने कितने स्कूल बनाए हैं, कितने यूनिवर्सिटी बनाए हैं, कितने हॉस्पिटल बनाए हैं, कितने सरायखाने बनाए हैं, कितने आपने विडो विडो हाउस बनाया है, कितना आपने ऑर्फन हाउस बनाया है, कितने एकेडमिक क्वालिफिकेशन के लिए आपने सेंटर खोले हैं, कितने कंप्यूटर सेंटर खोले हैं, कितने एमबीबीएस के लिए आपने कॉलेजेस खोले हैं, कितने एलएलबी के लिए आपने कॉलेजेस खोले हैं, दे दीजिए।
हम्म। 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 बिल्कुल डिटेल्स दे दीजिए, राइट।
प्रॉब्लम कहाँ पर है? नहीं देंगे।
लेकिन इस मगर बात सारी ये कि इसका क्या लग रहा है आपको, क्या रिजल्ट क्या निकलेगा, इसका क्या हल है? और ये, अ, जो है जाहिर है जैसे आपने इतनी डिटेल्स बताई, इसके बाद, अ, गवर्नमेंट के लिए काम ये करना कितना आसान रहेगा या ये टफ टाइम अभी दे रहे हैं फिलहाल ओवैसी साहब और सब लोग?
देखिए, इनका काम है भगदड़ मचाना, इनका काम है ये कहना इस्लाम खतरे में, इस्लाम के जस्टिफिकेशन पर रेप कर लेना, इस्लाम के जस्टिफिकेशन पर मोलेस्टेशन कर लेना, इस्लाम के जस्टिफिकेशन पे कन्वर्शन करवा देना, इस्लाम के जस्टिफिकेशन पर गला रेत देना, इस्लाम के जस्टिफिकेशन पर गालियां दे देना, इस्लाम के जस्टिफिकेशन पर झूठ बोल देना, इस्लाम के जस्टिफिकेशन पर लोगों की जमीन हड़प कर लेना, यही इनका एक गिरगिट वाला कारोबार चल रहा है। अब केंद्र की सरकार ने बहुत ट्रांसपेरेंट काम किया, जैसे यूसीसी में उन्होंने वोट, वोटिंग सिस्टम कर दिया था, तो केंद्र की सरकार ने इस अमेंडमेंट बिल पर, वक्फ बोर्ड अमेंडमेंट बिल पर भी इन्होंने वोटिंग का सिस्टम स्टार्ट कर दिया कि भैया वोटिंग करो, हमें कुछ नहीं प्रॉब्लम है, आपको आपको ये अमेंडमेंट चाहिए वेल एंड गुड, नहीं चाहिए हम रद्दी खाते में डाल देंगे, हम खत्म कर देंगे। पर जब रिजल्ट आया है तो इस देश के 91% इंडियन ने, इंक्लूडिंग मुस्लिम ने, इस अमेंडमेंट बिल को एक्सेप्ट कर, कर दिया है।
अब उसकी वजह मैं आपको बताती हूँ, उसकी वजह भी सुनिए।
जी।
2017 में एक बहुत बड़ा वक्फ बोर्ड का स्कैम बस्ट हुआ था। 2017 में पता चला था कि ये आपस में लड़ पड़े हैं क्योंकि पूरे भारत में वक्फ बोर्ड की प्रॉपर्टी को संभाल सिर्फ 200 लोग रहा है, सिर्फ 200, एक्चुअली में 203 है, पर 200 लोगों का ही नाम जो है वो लिस्ट पर है।
हम्म।
और इन्होंने क्या किया था, वक्फ बोर्ड की कई संपत्ति को उठा उठा करके अपनी बेटी के जहेज में बेच करके, अपने बेटे को विदेश यात्रा में बेच करके, अपने बेटे को विदेश की पढ़ाई में बेच करके, अपना कारोबार चलाने में बेच करके, अपने अपने नाम से मार्केट खुलवाने में, ये सारी चीजें इन्होंने स्टार्ट कर दी, सारी चीजें इन्होंने स्टार्ट कर दी थी।
हम्म।
अब अभी देखिए एक बहुत अच्छी चीज मैं आपको बता देती हूँ। मुजफ्फरनगर में एक मस्जिद और मदरसे का पता चला है, जो रुस्तम अली की प्रॉपर्टी दिखाई दी है पूरे, जब पूरे उसके इतिहास के पन्ने निकाले गए हैं। फादर का नाम है लियाकत अली जिन्ना।
हम्म। सही।
अब इसको ये लोग कह रहे हैं कि ये वक्फ बोर्ड की प्रॉपर्टी है, तो भैया जिन्ना को सपोर्ट कर रहे हो क्या? जिन्ना की प्रॉपर्टी भी लेने को तैयार हो?
हम्म। हम्म।
इसका मतलब है कि मुसलमानों के दिल में आज भी जिन्ना के लिए बहुत मोहब्बत है। तो जब मोहब्बत है तो क्यों नहीं फोर्स करते हो कि सीएए का बिल आए पाकिस्तान के पार्लियामेंट से और तुम लोग चले जाओ। अब आती है बात कि 2017 का जो ये वक्फ बोर्ड का बस्ट हुआ था, इसी में यहीं से पता चला था कि ये लोग वक्फ बोर्ड की प्रॉपर्टी और रेवेन्यू के जो पैसे आ रहे हैं वो मुस्लिम पसमानदा मुसलमानों के वेलफेयर के लिए नहीं, बल्कि ये खुद मलाई खा रहे हैं, ये खुद लूट खसोट कर रहे हैं और आपस में लड़ लड़ करके मर रहे हैं।
हम्म। अपने हम्म।
अब आती है बात कि आखिर जब चीजें ट्रांसपेरेंट हैं तो फिर तुम इस्लाम की दुहाई क्यों दे रहे हो? The very important thing is कि ये लोग लोगों को माइक लेकर के, लाउड स्पीकर लेकर के बहका रहे हैं। वक्फ बोर्ड के लिए क्यूआर कोड निकाला गया है, सारे मुसलमान सामने आए, सारे मुसलमान इस क्यूआर कोड पर वक्फ बोर्ड बिल के खिलाफ अपना अपना बयान दें, अपनी अपनी बातें लिखें, नहीं तो हमारी मस्जिदें छिन जाएंगी, हमारे मदरसे छिन जाएंगे, हमारे कब्रिस्तान छिन जाएंगे।
हम्म। हम्म।
अरे नहीं छिनेंगे। इस पूरी दुनिया में और 57 मुस्लिम मुल्कों में भारत ही है जिसने माइनॉरिटीज को हमेशा फैलाया फुलाया है, जिसने 7 करोड़ की मुस्लिम माइनॉरिटी को 25 करोड़ का किया, जिसने 77,000 मस्जिदों को 3 लाख में तब्दील कर दिया, जिसमें जिसने 14,783 मदरसों को आज लाखों मदरसों में तब्दील कर दिया। तुम्हारे पीर और मुर्शिद रोज पैदा हो रहे हैं और मजारों को अनुमति भी मिल जाती है और तुम चादर चढ़ा करके महीने का 5 लाख भी कमा ले रहे हो अगरबत्ती जलवा करके। तो तुम बियॉन्ड द इस्लाम कर रहे काम कर रहे हो तो भी सरकार चुप है, क्योंकि मजार पर
ये डर खौफ क्यों है? ये डर खौफ क्यों है इन लोगों को?
Arzoo ji, easy money income, oh my God, आप एफर्ट कर रहे हो, मैं मेहनत कर रही हूँ, मैं मैंने अपनी जिंदगी का आधी जिंदगी निकाल दिया पढ़ पढ़ करके। सुबह नौ बजे हम उठते हैं, हम कोर्ट जाते हैं, हम चैम्बर में बैठते हैं, हम, हम अपनी हम अपना काम करते हैं, पसीना बहाते हैं, जब हम तब हम चार पैसे कमाते हैं।
हुँ। हुँ।
लेकिन ये लोग जो हैं, जो मुजाबिर बाबा हैं, जो पीर बाबा हैं, ये ये वो बैठे बैठे इजी मनी इनकम आता है, ना पढ़ने की जरूरत है, ना कमाने की जरूरत है, ना पैसा कमाने की ना पैसा कमाने के लिए पसीना बहाने की जरूरत है, बस पैसा ले लो।
हुँ। हाँ, ये बैठे-बैठे हैं। हाँ। हुँ। <laughs> फूँको।
मुंह का बदबू दे दो और पैसे ले लो। साथ साथ मोलेस्टेशन का भी धंधा चलते रहता है। लड़कियां, जो लड़कियां जाती हैं बाबा जी पीर बाबा का आ, का तावीज लेने के लिए, उसका शरीर भी बुरे तरीके से छू छाप कर लेता है।
हुँ।
तो सारी अय्याशी मिल रही है ना इनको, तो मजारों से सारी अय्याशी मिल रही है।
हुँ।
एक पैसे मिल रहे हैं, लड़की का शरीर फ्री में छूने को मिल रहा है। हमारे आपके चैनल पर भी एक मौलाना बैठता है जो 2009 जो, जिसका 2009 का विजिटिंग कार्ड मेरे पास आया है, वो हलाला एक्सपर्ट था पहले। मैंने तो उसके ऊपर चार चार एफआईआर करवाए हैं दिल्ली में, उत्तर प्रदेश में, बंगाल में, और दो डेफेमेशन का केस किया है उसके ऊपर। आपके चैनल पर भी बैठता है, बहत्तर वर्जिन हूरों का जिक्र करता है आपके चैनल पर बैठ करके। तो अभी मेरे सामने तो आकर के खड़ा होगा तो मैं तो चप्पल से मारूंगी उसको, इतना अश्लील और इतना बदतमीज है वो। वो तो हलाला सेंटर चलाता था पहले और अपने विजिटिंग कार्ड पर लिखता था कि हलाला एक्सपर्ट है। तो what is this हलाला? ये रेप है ना कि दूसरे की बहू बेटियों को हलाला शब्द और इस्लामिक जस्टिफिकेशन पर आप अपने बिस्तर पर अश्लीलता का नंगा नाच कर रहे हो। और
सही मगर जी।
दूसरी मैं एक एक बहुत महत्वपूर्ण मैं बात बताना चाहती हूँ कि जो लोग भारत में बैठ करके अपने आप को बहुत बड़ा मुसलमान क्लेरिक और प्रीचर बताते हैं, वो टीवी पर क्यों आते हैं? प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो कोई फोटो नहीं है, उनका तो कोई चित्र नहीं है, उनकी तो कोई आवाज नहीं है, ये टीवी पर क्यों आते हैं? अब आती है बात कि ये टीवी पर आ करके अपना वक्त कैसे जाया कर लेते हैं? चौबीस घंटे में आठ घंटा नौ घंटा टीवी पे रहते हैं, तो कहाँ गई फजर की नमाज, कहाँ गई जोहर की नमाज, कहाँ गई असर की नमाज, कहाँ गई मगरिब की नमाज, कहाँ गई इशा की नमाज, कहाँ गया शहादा, कहाँ गया इस्तिखारा, कहाँ गया खैउला, कहाँ गया भाई? जो मुसलमान क्लेरिक और प्रीचर, जो जो मुसलमान समाज के इस्लामिक ठेकेदार हैं, तो उनके ऊपर तो इबादत की जिम्मेदारी ज्यादा है ना।
इबादत की ज़िम्मेदारी ज़्यादा है। तो एक तो वो हराम टीवी पर बैठ रहे हैं, दूसरा कि वो चीखते चिल्लाते हैं तो उनका वज़ू भी टूटा हुआ रहता है, क्योंकि हमारे इस्लाम के हिसाब से अकॉर्डिंग टू सुन्नत रसूल अगर कोई ज़ोर आवाज़ में बात करता है तो उसका तो वज़ू टूट जाता है।
हम्म।
तो आप टोपी रखे हुए हो, एक बेवजह की गंदी सी बेहुदा जैसी दाढ़ी रखे हुए हो और उसके बाद फिर आप चीख रहे हो चैनल्स पर, तो आपका वज़ू है कहाँ जो आप खुद को मौलाना और क्लेरिक बोल रहे हो? तो ये सब चिटिंगबाजी का धंधा चल रहा है। मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले पांच साल में इनको ना रोड पर पजामा खोल खोल करके मारा जाएगा।
ये, ये मत करना, बाकी जो मर्जी। लेकिन हाँ ये जरूर है कि इनको थोड़ा सा संभल जाना चाहिए, थोड़ा सा नए वक्त के साथ आगे बढ़ना चाहिए, ताकि लोगों को जीने दें, खुद भी जिए और दूसरों को भी जीने दें। बहुत शुक्रिया नाजिया कि आज आपने ज्वाइन किया। Thank you so much.
Thank you.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Vande Mataram, Bharat माता की।
दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह Arzoo kazmi जी के सवाल और Nazia Elahi Khan जी के दमदार और बेबाक अंदाज से दिए गए जवाब आपको काफ़ी पसंद आए होंगे और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक और share जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पे नहीं है तो चैनल को subscribe कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट, इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी ज़बरदस्त, मज़ेदार और नॉलेजेबल वीडियो में। तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।